एक मिनट एक मिनट पहले एक बार खा लो उसके बाद देंगे फिल्म बना दो एक बार खा लो ना।
नहीं रो नहीं रो नहीं रो।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ कोशिला और आप सभी का स्वागत है मेरे फिर से एक नए ब्लॉग में। अभी देखिए सुबह का समय हो रहा है, बज रहे थे सात और यहाँ पे ना सीनू को रेडी करने के लिए मैं उसके कपड़े निकाल रही थी ना तो वहाँ उसके बटन एक नहीं थे। तो मैंने सोचा कि दूसरे कपड़े डाल देती हूँ, बट फिर सोचा कि फिर अभी भूल जाऊँगी ना तो फिर फिर कभी इसका सिलाई नहीं हो पाएगा। ऐसे अक्सर होता है ना, जो काम हम लोग देखते हैं अगर उसको उसी टाइम नहीं करते हैं ना तो अक्सर वो काम भूल जाते हैं। तो यहाँ पे मुझे लगा कि चलो टाइम है अभी तो सिल देते हैं। तो यहाँ पे उसका एक बटन निकला हुआ था तो फिर वहीं पे उसे मैंने सिल दिया और फिर वही ड्रेस अभी मैं इसको डाल दे रही हूँ। तभी जब तक इसके कपड़े नहीं आए, सॉरी स्कूल ड्रेस नहीं मिले हैं ना यूनिफॉर्म, तब तक मुझे डेली टेंशन रहता है कि कौन सा कपड़ा पहना हो इसको, जो स्कूल में इसको ज़्यादा कंफर्टेबल लगे, है ना। तो डेली डेली थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है ये भी एगो कि हाँ चलो कौन सा कपड़ा इसे पहनाना है। तो सुबह के मेरे सारे काम हो चुके थे और सारे जो होती है ना नाश्ता बनाना, घर की क्लीनिंग, डस्टिंग वगैरह सारा कुछ नहाने धोने के बाद यहाँ पे अभी हम जा रहे हैं बाबू को स्कूल छोड़ने के लिए।
हेलो एवरीवन, अभी देखिए हम जस्ट अभी बाबू को छोड़ के ना स्कूल से आए हुए हैं। और जब मैं स्कूल से आ रही थी ना तो फिर मुझे लगा ही कि मेरे जो स्कूटी है उसके चक्का पे कुछ पड़ गया है। तो जब मैंने आके घर आके देखा तो देखिए कि वो क्या है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, इतना बड़ा काटी ना अंदर चला गया है। तो अभी हमें जाना होगा इसको पंचर बनवाने के लिए। तो यहाँ पे मेरे हस्बैंड को मैंने जब दिखाया ना तो वो बोले कि पानी डाल के चेक कीजिए कि पंचर हुआ है कि नहीं। तो यहाँ देखिए पानी डालने से ना बबल्स बन रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं छोटा छोटा, मतलब ना पंचर हो गया है मेरा। तो अभी मुझे जाना होगा पंचर बनवाने के लिए।
तो अभी फाइनली मेरा स्कूटी बन चुका था, लग गया मुझे वहाँ भी दस से पंद्रह मिनट और फिर घर आते बज गया मेरा आठ से सवा आठ के करीब बज गया था। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ अभी लंच की तैयारी करने के लिए। मैंने फटाफट से नाश्ता कर लिया है और यहाँ पे ना मैं दूध भी आज लेना, मतलब अक्सर होता है कि सीनू को स्कूल छोड़ने के बाद ही मैं दूध लेती हूँ। तो आज मेरा और भी ज़्यादा <laughs> लेट हो गया था क्योंकि मुझे गाड़ी को गाड़ी का जो पंचर है वो बनवाने जाना पड़ा। अभी देखिए यहाँ पे मेरी चावल भी पक चुकी है और यहाँ पे मैंने चावल पे ही दाल डाल दिया था तो वो दाल भी पक के रेडी है। और हमेशा मेरे घर में ना पतीले में ही चावल बनता है। बहुतों को ना कुकर वाले चावल भी अच्छे लगते हैं, बट मेरे यहाँ पतीला में ही बनता है। तो थोड़ा सा इसमें गैस ज़्यादा लगता है, सबको बोलते हैं, बट मुझे ना इसी के चावल पसंद है।
हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे फिर से एक नए ब्लॉग में। मैं हूँ कोशिला और आप सभी का स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में। तो चलिए अभी देखिए सुबह के बज रहे हैं करीब, अभी देख सकते हैं सुबह के बज रहे हैं दस दस बज चुके हैं और मैं हो गई हूँ रेडी। तो जा रही हूँ बैंक, बैंक में मुझे कुछ काम है, उसके बाद मैं उधर ही से सीनू को लाने के लिए चली जाऊंगी। और मेरे अभी जो किचन का काम है ना, लंच सारा बन के रेडी है, बस मुझे दाल बनानी है तो वो मैं आके बना लूँगी, बस वो तुरंत बन जाएगा। तो चलिए अभी मैं चलती हूँ, क्योंकि दस बजे तक तो बैंक खुल जाती है, बट पता नहीं अगर काम हो पाता है या नहीं, तो क्योंकि फिर धीरे धीरे ना भीड़ होने लगती है, तो सुबह मैं जल्दी ही जा रही हूँ ताकि मेरा <laughs> जल्दी से काम हो जाए। फिर साढ़े दस बजे मैं सीनू को लाने के लिए चली जाऊँगी। तो चलिए मेरे ब्लॉग में जुड़े रहिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स की वीडियो कैसी लगी, ठीक है।
तो हमारे घर से बैंक ना फ्रेंड्स करीब दस मिनट के रास्ते पे है। तो यहाँ पे मैं पहुँच चुकी हूँ और यहाँ पे क्या काम से मैं आई हूँ मैं अभी आप लोग को बतला देती हूँ। तो एसबीआई बैंक में मैं आई हूँ, स्टेट बैंक में। तो यहाँ हमारी कुछ एफडी है, तो एफडी से रिलेटेड एक साल भर में एक फॉर्म भरना पड़ता है, वही फॉर्म मैं भरने के लिए आई हूँ। और पता है फ्रेंड्स, ऐसा होता है ना हम लोगों के साथ कि सुबह में कहीं जाना होता है या कोई काम रहता है तो हम लोग उसी के बारे में सोचते हैं, है ना। तो रात में जब मैं सोने से पहले यही सोच रही थी कि हाँ मुझे कल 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 जो है ये ये काम है, बैंक जाना है वगैरह ये सब, तो मेरे रात में सपना भी यही आया कि मतलब मैं बैंक गई हूँ और जब मैंने पासबुक प्रिंट आउट कराया तो वहाँ से मुझे पता चला कि यूट्यूब से मेरे अकाउंट में पैसा आ गया। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड और खुश हो गई, <laughs> लेकिन बाद में मुझे पता चला कि ये तो हकीकत नहीं है, तो सपना है। और पता नहीं मेरा सपना ये पूरा कब होगा। देखिए हर कोई चाहता है कि उसके काम के बदले में कुछ उसे इनाम मिले, है ना। तो हम लोग सब यूट्यूबर का भी एक सपना रहता है कि यूट्यूब की ओर से पैसा आए, लेकिन पता नहीं ये सपना कब पूरा होगा मेरा।
हटी बेटे, हटी हटी ना।
किसको लगेगा तुमको? दे। ये डॉगी को दे।
कहाँ लगी?
के टाइम खाना देती है?
तीन टाइम ना। नहीं रो, नहीं रो, नहीं रो, नहीं रो बच्चे।
फ्रेंड्स बैंक से आने के बाद ना मैं सीनू को भी ले आई और उसको भी मैंने खाना खिला दिया, साथ में हम लोग भी खाना खा लिए। और उसके बाद अभी आप लोगों ने जो देखा ना वो शाम का ब्लॉग था। तो मेरे हस्बैंड ना एक और डॉगी लेके आए हुए हैं, करीब हो गया वो ना जाने से पहले ही लेके आए थे। तो या आज ना उसकी मतलब सुइयाँ पड़ने वाला था, तो आज हम लोग उसके डॉक्टर को बुला के ले आए थे। तो ये अभी ना पैंतालीस दिन का है ये डॉगी तो इसे अभी ना जैसे छोटे बच्चों को, हमारे बच्चों को कैसे सुइयाँ पड़ती है वैक्सीनेशन तो इस तरह इन्हें भी पड़ती हैं। तो मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा शौक़ है ऐसे मतलब पालतू जानवर वगैरह, कुत्ता, बिल्ली वगैरह हो गया और मुझे भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। अभी देखिए फ्रेंड्स तो यहाँ पे ना मैं शाम में ही चल गई थी सब्ज़ी वगैरह लाने के लिए और कुछ राशन पानी के सामान जो है वो भी घट गए थे तो वो सारी चीज़ें लानी थी और साथ में हम लोग ने समोसा लेके आया हुआ था। सिर्फ़ मैं ही गई थी, बाकी दोनों बच्चे तो घर पे ही थे। तो समोसा भी लेके आए थे तो वही सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा तेज़ भूख लग रही थी तो हम लोगों ने सबसे पहले समोसा खाया। उसके बाद देखिए अभी इतनी सारी मैंने ग्रीन सब्ज़ियाँ लेके आई हुई थी। तो ये सारी सब्ज़ियाँ ना काफ़ी मतलब दस दस रुपये की थी, दस दस रुपये में आधा आधा के जी लेके आया था मैंने। और यहाँ पे देख सकते हैं जो कैप्सिकम थी ना, वो ना मतलब अंधेरा हो गया था ना तो थोड़े थोड़े दाग उग थे। तो वही मैं सोनल से बात कर रही थी कि देखो सस्ते तो मिले हैं, लेकिन थोड़े से ख़राब भी है। लेकिन चलेगा, मैं उसको काट के ना रख दूँगी फ्रिज में तो जो चल जाएँगे। और यहाँ कुछ कुछ सामान थे राशन वाले तो वो घट गए थे तो वही यहाँ पे मैंने, यहाँ पे लेके आई हूँ ब्रेड, तेल, चावल वगैरह ये सब। और बाबू बाबू का पाउडर भी घट गया था, प्लस ग्लूकॉन-डी, क्योंकि बच्चे धूप में आते हैं ना तो धूप में आने के बाद थोड़ी देर बाद या मैं उन लोग को बोलती हूँ कि ग्लूकॉन-डी पी लिया करो तो थोड़ा थोड़ा सा एनर्जी रहेगा अच्छा रहेगा। और यहाँ सीनू ना सारी चीज़ों को लेके ना अपने मतलब वहाँ ऊपर में सजा रहा था और उससे खेलना चाह रहा था। और अभी देखिए ये जो ड्राम है ना उसी पे हम लोग सारा सामान रखने वाले थे, बट इस ड्राम को जब हम लोग देख रहे थे ना तो बहुत ज़्यादा इसमें आ, मतलब गंदगी नहीं बोलेंगे मतलब जैसे होती है ना पहले जो सामान सब रखा हुआ था उन सब थोड़ी थोड़ी मात्रा में गिरी हुई थी। तो फिर मैंने सोचा कि चलो नेक्स्ट डे इसे धो धा के उसके बाद मैं सारा सामान रखूँगी। और यहाँ पे देखिए एक दिन ना मेरे हस्बैंड राजमा लेके आए हुए थे, लेकिन आज तक मैंने राजमा नहीं बनाया है। तो यहाँ पे वही मैं काउंट कर रही थी कि और इसका एक्सपायरी डेट कितना दिन का है, तो दो ही महीना का बचा हुआ है, तो मुझे वो बनाना पड़ेगा जल्द से जल्द। और अभी देखिए यहाँ पे मैंने कोई भी रेसिपी आज आप लोग के साथ शेयर नहीं किया क्योंकि बहुत ज़्यादा हम लोग थक गए थे। मैं ज़्यादा खासकर क्योंकि आज कुछ ज़्यादा ही एक्स्ट्रा काम हो गया था मेरा, और पंचर बनाना, बैंक जाना वगैरह ये सब। और अब शाम में फिर मैं थोड़ा सा ख़रीदारी करने भी निकल गई थी, तो थोड़ा सा थक गई थी, तो मैंने कोई भी रेसिपी आज आप लोग के साथ शेयर नहीं किया। तो बहुत सिंपल सा आलू और बरी की सब्ज़ी मैंने बनाई थी और साथ में रोटी, वही था हम लोग आज का डिनर। और अभी देख सकते हैं फ्रेंड सारा काम मेरा रात का ख़त्म हो गया है। बस ये एक काम है जो कितना भी रात क्यों ना हो जाए मैं ज़रूर से ज़रूर कर लेती हूँ। सुबह वो है सुबह के नाश्ते की तैयारी। तो यहाँ पे मैं सब्जियाँ काट ले रही हूँ ताकि सुबह में ना उतनी ज़्यादा हड़बड़ी ना हो और ये सब करना ना ज़्यादा अच्छा रहता है। सुबह में थोड़ा सा फ्री माइंडेड रहता है माइंड और अच्छे से सारा काम होता है। देखिए अभी पौने दस के करीब बज रहे हैं और दस बजे हम लोग बेड में चले जाते हैं और सुबह मुझे मॉर्निंग में जल्दी उठना होता है, बच्चों को भी जल्दी उठाना होता है इस वजह से। और यहाँ देखिए कुछ सब्ज़ियाँ थी जो कि मैंने धो के रख दी है। तो अभी ये थोड़े गीले गीले थे तो यहाँ पे मैं सभी को ना सूप में रख दूँगी तो सूख जाएँगे, उसके बाद में मॉर्निंग में इन्हें सबको फ्रिज में डाल दूँगी। तो चलिए आज का ब्लॉग मेरा यहीं तक था। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आती है, चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही वीडियो पे लाइक कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.